इशा मालविया ने मनारा चोपडा को बोला बार डांसर तो भड़क उठे हैं राजीव अडाटिया और वीकेंड के वार में ये मुद्धा उठना चाहिए फिलाल वीकेंड के वार में कौन से मुद्दे उठेंगे कौन से नहीं उठेंगे ये देखना दलचस्प रहेगा लेकिन कहीं ना कहीं ये जो बी टीम है वो पूरी तरीके से बॉखला गई और बॉखला आट में ना जाने क्या कुछ बोल रही है शायद इनको भी समझनी आ र बॉख बॉटम कॉलिंग बनारा अबार डांसर हव यू लॉस्ट दो प्लॉट यू आर शेमिंग अ वुमन लाइक बिंग अ वुमन यूसल्फ हद हो गई शर्म आनी चाहिए डिस्कस्टिंग और शेमफुल हव देर यू शेमफुल बिग बॉस यू बेटर बेंग दिस जिस तरीके से यहां पर ईशा ने बत्तमीजी किये कल के एपिसोड में वो टोटली रॉंग था और उससे जाधा गरत ये लग रहा था कि अंकिता बढ़ावा दे रही थी बढ़ावा देती भी नजर आ रही थी उसको सारी बाते उस टाइम सही लग रही थी मैंने ही कहती कि मनारा ने कभी ऐसे वोर्ट्स बिग बॉस की गर में यूज नहीं किये बेशक उसने भी यूज किये हैं लेकिन जरूरी थोड़ी ना है कि आप टास्क हारने के बाद इतना जादा गिरोगे फिलाल सबको फिनाले में जाना है बेशक हर कोई फिनाले में जान लकिन इतना जादा गिर कर फिनाली में जाना चाहते हो यह तो नहीं सही लगता इस शाद समय को विढद सल्मान को यह मुद्द के बात में बाट करके सबण नको दिखाने हैं कि कि लेवल तक है यह लोग गिरेंगे या कहना है राजीव की बातों पर कॉमेंट करके जरू प